पूरी दिल्ली NCR में प्रदूशन की एक सफेज चादर चड़ चुकी है एक तरह से कहें तो हवाओ में जहर घुल चुका है टेंपरेचर में गिरावट के साथ अब दिल्ली में स्मोक प्लस फोग मतलब स्मोक देखने को मिल रहा है साथ ही यमुना भी अभी तक साफ नहीं हो पई दिल्ली सरकार से यमुना को साफ किया जाएगा यमुना साफ कर सकते हैं यमुना हमारे लिए पवित्र नदी है यमुना के दोनों तटों पर छोटी छोटी जील बनाई जाएंगी और मुझे उम्मीद है आप हमें 5 साल दीजिए, 5 साल में यमना को इतना खुबसूरत बना देंगे कि आप अपने बच्चों के साथ पिकनिक मनाने के लिए यमना के तट पर जाना शुरू करेंगे अगर हम बात करें कि पिछले 8 सालों में दिल्ली सरकार ने क्या कदम उठाए हैं दिल्ली में प्रदूशन कम करने के लिए तो पहला दिवाली को निशाना बनाना और दूसरा पंजाब के किसानों पर जमकर इल्जाम लगाना जहां एक तरफ दिल्ली देश का सबसे प्रदूशित शहर बन चुका है वहीं दिल्ली सरकार कोई ठोस कदम उठाने के बजाए बस बहान्य बनाने में लगी है वैसे ये कोई नई बात भी नहीं है